वाड़ी के धम्मकीर्ति नगर में एक सैंतीस वर्षीय युवक ने फांसी लगाकर आत्महत्या करने से क्षेत्र में सनसनी फैल गई।
प्राप्त जानकारी के अनुसार मृतक अमरदीप ज्ञानेश्वर गुलाइट उम्र सैंतीस धम्मकीर्ति नगर दत्तवाड़ी का निवासी था और घटनास्थल पर अकेला ही मौजूद था। मृतक के परिवार में पत्नी और आठ साल का बेटा और दो भाई और माता पिता है। मृतक का घर तीन मंजिला ऊंचा है और वह पहली मंजिल पर अपने परिवार के साथ रह रहा था। माँ और पिता दूसरी मंजिल पर और भाई तीसरी मंजिल पर रहते थे। दूसरी मंजिल पर बड़े भाई, माँ और पिता रहते थे। यह कल शाम भाई के बेटे का जन्मदिन था। केक काटते समय मृतक अमरदीप मौजूद था। केक काटने के बाद वह चला गया। उसके बाद उसे किसी ने नहीं देखा। मृतक अमरदीप का प्रेम विवाह हुआ था। उसकी पत्नी कोलकाता से है और वह 11 तारीख को अपने बेटे के साथ मायके गई थी। तब से अमरदीप घर पर अकेला रह रहा था। अमरदीप अपने छोटे भाई के साथ प्लास्टो में काम करता था। अमरदीप ने कोलकाता से अपनी पत्नी को लाने के लिए पाँच दिनों की छुट्टी ली थी। वह कोलकाता अपनी पत्नी को लाने के लिए आजकल में निकलने वाला था। अमरदीप शराब के प्रभाव में था। कल रात से उसे किसी ने नहीं देखा। आज शाम उसके बड़े भाई ने उसे बुलाया तो उसने जवाब नहीं दिया, इसलिए उसे संदेह था। भाई ने दरवाजा बंद है देखते ही उसने लोहे की रॉड से दरवाजा तोड़ा। मृतक अमरदीप अपने कैमरे में दुपट्टे के सहारे पंखे से लटकता मृत अवस्था में मिला। मृतक अमरदीप एक शांत व मनमिलाव स्वभाव वाला व्यक्ति था। उसे किसी प्रकार का तनाव नहीं था। ऐसे क्षेत्र में चर्चा है। जैसे ही पुलिस को घटना की जानकारी मिली, पीएसआई गणेश मुंडे मौके पर पहुंचे। घटना की जांच की गई और शव परीक्षण के लिए सरकारी अस्पताल भेजा गया। वाड़ी पुलिस आगे की जांच कर रही है। शहर में आत्महत्याओं की संख्या बढ़ रही है और मार्गदर्शन की सख्त जरूरत है। BCN news के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।